प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने MRS Study परिवार में। तो डियर, आज की इस वीडियो में मैं यहां पे बात करने वाला हूं बिहार लोक सेवा आयोग में तरफ से एक नई अपडेट जो है निकल कर आया है और ये अपडेट है संशोधित आ, सीट की, है ना, यानी जो वैकेंट सीट हैं उसमें कुछ संशोधित किया गया है अलग अलग पोस्ट के लिए। जैसे यहाँ पे विज्ञापन नंबर 25 2024 है जो कि शिक्षा विभाग का है। इसमें आपका चालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस पदों पर जो है बहाली निकाली गई थी, जो कि बिहार के अंतर्गत प्राथमिक विद्यालयों में प्रधान शिक्षक के लिए था, जो कि नियुक्ति जो है एक तीन दो हज़ार चौबीस को विज्ञापन का प्रकाशन किया गया था, जिसमें कैटेगरी वाइज जो है जो Seat Distribution किया गया था उसमें बताया गया कि कुछ आ, आ, केस किया गया था आपका यहाँ पे, जो कि यहाँ पे केस संख्या देख सकते हैं C W J C number सोलह हज़ार सात सौ साठ दो हज़ार तेईस, गौरव और अन्य बनाम बिहार सरकार और अन्य तथा संबंध अन्य मामले में माननीय उच्च न्यायालय पटना, है ना, यानी हाई कोर्ट पटना में जो है बीस छः दो हज़ार चौबीस को पारित आदेश के विरुद्ध बिहार सरकार द्वारा माननीय सर्वोच्च न्यायालय नई दिल्ली यानी सुप्रीम कोर्ट में दायर S L P C number zero चौदह जीरो छियासी दो हज़ार चौबीस एवं अन्य सदृश वादों में पारित आदेश के फलाफल से प्रभावित होने के शर्त पर पूर्व प्रवृत्त आरक्षण प्रावधान के आलोक में विवेचित पद हेतु नियमित नियुक्ति संबंधी कार्रवाई किए जाने के संदर्भ में सामान्य प्रशासन विभाग बिहार सरकार पत्रांक सोलह हज़ार सात सौ अड़तीस दिनांक सोलह अक्टूबर 2024 द्वारा उपलब्ध संशोधित कोटिवार रिक्तियों का विवरण जो है दिया गया है। इसमें देखो सिंपली क्या है, एक जाति था जिसको पहले जो है कैटेगरी कुछ और रहता था, लेकिन अब उसको चेंज कर दिया गया है और दूसरे कैटेगरी में डाल दिया गया है, है ना। तो उसके कारण से जो Seat Distribution है वो यहाँ पे जो है आपका चेंज किया गया, और भी कई सारे रीजंस हैं। तो यहाँ पे सीट आप देख सकते हो कि अब किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, है ना। यहाँ पे जो है महिलाओं के लिए आरक्षण जो है दिया गया है कि कितना प्रतिशत महिलाओं के लिए आरक्षण जो है आपका रहने वाला है। टोटल सीट यहाँ पे इतना है और ये महिलाओं के लिए जो है आरक्षण है है ना, इसमें से। और आपका जो है पंद्रह सौ दिव्यांग के लिए और सात सात सौ मतलब आठ सौ सीटें जो है आपका स्वतंत्रता सेनानी के पोता पोती नाती नातिन के लिए जो है आपका यहाँ पे दिया गया है। तो सेम चीज़ें आपका एक और यहाँ पे दिया गया जो कि आपका भवन निर्माण विभाग अंतर्गत जो असिस्टेंट आर्किटेक्ट का जो बहाली निकाला गया था, जिसमें 106 पद थे, जो कि 15 दो 2024 को विज्ञापन निकाला गया था, उसमें भी जो है ये चेंजेस किया गया है। कोटिवार जो नंबर ऑफ सीटें डिस्ट्रीब्यूशन था, उसमें जो है चेंजेस आपका जो है किया गया है। सेम जो उसमें बताया गया था वही चीज़ें यहाँ पे भी जो है किया गया है। और कई सारे लोगों का कहना है क्या पी एच ई डी में भी ये अफेक्टेड रहेगा, क्या लागू होगा? तो देखो, अभी तक उसके रिगार्डिंग नोटिस तो नहीं आया है, लेकिन संभावनाएं हैं, 99 प्रतिशत संभावनाएं हैं कि जो असिस्टेंट इंजीनियर का बहाली जो है बी पी एस सी ने जो है निकाला है, उसमें भी जो है ये लागू होगा, है ना, उसमें भी ये जो है लागू आपका होगा, जो कि 118 सीट जो आपका दिया गया है उसमें ये लागू होगा। कई सारे लोग बोल रहे हैं कि इसका एग्ज़ाम डेट कब होगा, क्या इसका एग्ज़ाम फिर से जो है पोस्टपोन्ड होने वाला है, क्या नवंबर लास्ट तक एग्ज़ाम नहीं होगा? तो देखो, जैसा कि पिछले बार बीपीएससी ऑफिस में जब कॉल किया गया था तो वहाँ पे बताया गया था कि 20 से 25 दिन पहले जो है आपका नोटिस आता है कि एग्ज़ाम होगा, कब से होगा, है ना। माने अगर एग्ज़ाम होना रहेगा उस मंथ में तो 20 से 25 दिन पहले आपको जो है नोटिस आएगा। तो आपको पता है कि 28 अक्टूबर के बाद से लगभग 8 नवंबर तक, 28 अक्टूबर से 8 नवंबर तक लगभग सारे ऑफिसेज आपके जो है बंद रहेंगे ड्यू टू आपका छठ पर्व और दिवाली के कारण से, ठीक है, दिवाली और छठ पर्व के कारण से। तो वो जो उतना दिन आपका छुट्टी रहेगा तो उस बीच में तो नोटिस आएगा नहीं। नोटिस जब भी आएगा तो 28 से पहले आएगा। और अगर नवंबर लास्ट वीक में उनको एग्ज़ाम लेना है, है ना, नवंबर लास्ट वीक में अगर उनको एग्ज़ाम लेना रहेगा तो ऑब्वियसली आपका नोटिस जो है 28 अक्टूबर से पहले आएगा। तो अब हमें वेट करना है 28 अक्टूबर तक। अगर 28 अक्टूबर तक आपका नोटिस आ जाता है तो डेफिनेटली आपका एग्ज़ाम जो है नवंबर में ही होगा। डेफिनेटली आपका एग्ज़ाम जो है नवंबर लास्ट वीक में ही होगा। और अगर नहीं आता है नोटिस, ठीक है, अगर नहीं आता है नोटिस तो आप ये मान सकते हो कि इस बार भी जो परीक्षा है वो पोस्टपोन्ड होगा, है ना। इस बार भी परीक्षा जो है आपका पोस्टपोन्ड होगा, ये आप मान सकते हो, बाकी इससे रिलेटेड जो भी अपडेट्स हैं ना, आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। चैनल पे जो लोग नहीं बने हो, चैनल पे बन जाओ। और जो लोग फ्रेशर के लिए फ़ाइट कर रहे हो भाई, फंडिंग ज़्यादा से ज़्यादा जुटाओ। मैं अपने टेलीग्राम पे भी जो है क्यूआर कोड डाल दिया हूँ, वहाँ से भी जो है आप उन कैंडिडेट को फाइनेंशियली मदद कर सकते हैं जो लोग आपके लिए फ़ाइट कर रहे हैं, जो आपके लिए लड़ रहे हैं। 2000 3000 आप उनको दे सकते हैं ताकि उनका कुछ फाइनेंशियली जो है सपोर्ट मिल सके। बाकी इससे रिलेटेड जो भी अपडेट्स हैं आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। मिलते हैं नई अपडेट में।